Hello guys, welcome to my channel MCQs का ADDA. सो आज हम लोग इस video में भारत के जलप्रपात के MCQs को देखने वाले हैं, जो कि हमारा lucent objective book का ये जो सीरीज चल रहा है उसमें इस चैप्टर को देखेंगे हम लोग। तो अभी हम लोग indian geography के चैप्टर्स को देख रहे हैं। अगर आप video को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पे नए हैं, तो आ, मैं आपको बता दूं कि lucent objective का जो बुक है जिससे हम लोग ऑब्जेक्टिव्स बना रहे हैं उसमें हमने हिस्ट्री, साइंस और पॉलिटी को कंप्लीट कर लिया है। अभी हम लोग ज्योग्राफी में हैं। तो अगर आप सारे वीडियोज़ को देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, या फिर आप चैनल से जाके करके भी देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस video को। पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है ये कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात। ऑप्शन है सिमसा जलप्रपात, होगेनक्कल जलप्रपात, कोटासलम जलप्रपात या फिर जोग जलप्रपात। तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जोग जलप्रपात। इसका हाइट है 250 मीटर का और ये जो जोग जलप्रपात है ये कर्नाटक में है और ये शरावती नदी के ऊपर है जोग जलप्रपात। और एक चीज़ जोग जलप्रपात के बारे में ये है कि जोग जलप्रपात जो है ये चार छोटे छोटे प्रपातों से मिलकर के बना है। वो चार छोटे छोटे प्रपात कौन कौन से हैं? राजा, राकेट, रानी और रोडर। राजा, रानी, राकेट, रोडर, इन चार प्रपातों से मिलकर के बना है ये जोग जलप्रपात। इसको, इसका एक अन्य नाम भी है गरसोप्पा जलप्रपात। ठीक है, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, जोग जलप्रपात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्वविख्यात जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और केरल। तो मैंने आपको ये भी बताया था कि जोग जलप्रपात जो है ये कर्नाटक में स्थित है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम क्या है? ऑप्शन है सरदार पटेल जलप्रपात, महात्मा गांधी जलप्रपात, जवाहरलाल नेहरू जलप्रपात या फिर इंदिरा गांधी जलप्रपात। तो जोग या गरसोप्पा जो जलप्रपात है, जो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, इसका नाम महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम पे रखा गया है। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जोग जलप्रपात किस नदी के ऊपर है? ऑप्शन है शरावती, कावेरी, नर्मदा और चंबल। तो जोग जलप्रपात जो है कर्नाटक में है, शरावती नदी के ऊपर है और ये भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है, धुआंधार जलप्रपात जो है ये किस नदी पे है? ऑप्शंस दिए गए हैं नर्मदा, तापी, इंद्रावती और चंबल। धुआंधार जलप्रपात जो है ये नर्मदा नदी के ऊपर है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है, कपिलधारा जलप्रपात किस नदी पे है? ऑप्शन है तापी, शरावती, नर्मदा और इंद्रावती। तो कपिलधारा जलप्रपात हो या धुआंधार जलप्रपात हो, ये दोनों ही नर्मदा नदी के ऊपर है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे भी राइट हो जाता है। नेक्स्ट है, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पे है? शिव समुद्रम जलप्रपात जो है ये तमिलनाडु में है और ये किस नदी पे है? ऑप्शन है नर्मदा नदी, कृष्णा नदी, गोदावरी नदी और कावेरी नदी। तो शिव समुद्रम जलप्रपात जो कि तमिलनाडु में है ये कावेरी नदी के ऊपर है। ऑप्शन बी डी राइट होगा, डी। नेक्स्ट है, गोकक जलप्रपात जो है ये किस नदी पे है? ऑप्शन है कावेरी, ताम्रपर्णी, शरावती, गोकक। तो गोकक जलप्रपात जो है गोकक नदी के ऊपर है और यह है कहाँ पे? कर्नाटक में।
नेक्स्ट है हुंडरू जलप्रपात जो है किस नदी के ऊपर है? ऑप्शन है स्वर्णरेखा नदी, कावेरी नदी, इंद्रावती, नर्मदा नदी। हुंडरू जलप्रपात जो है ये झारखंड में है और ये स्वर्णरेखा नदी के ऊपर निर्मित है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है भारत में किस प्रपात को, किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? तो भारत का कौन सा जलप्रपात है जिसको लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? ऑप्शन है बरकाकाना प्रपात, चित्रकूट प्रपात, रजत प्रपात या फिर केवटी प्रपात। तो भारत में नियाग्रा जलप्रपात के तौर पे जाना जाता है चित्रकूट जलप्रपात को, जो कि छत्तीसगढ़ में है और ये इंद्रावती नदी के ऊपर है। छत्तीसगढ़ में इंद्रावती नदी के ऊपर है, तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है यहाँ पे मैच करना है जलप्रपात को, ये किस नदी पे है उसको मैच करना है। तो जोग जलप्रपात हमने देखा था, ये शरावती नदी के ऊपर है। और नेक्स्ट है शिव समुद्रम जलप्रपात, ये कावेरी नदी के ऊपर है और धुआंधार नर्मदा नदी के ऊपर, गोकक गोकक नदी के ऊपर। तो ए का वन, बी का टू, सी का थ्री और डी का फोर। ऑप्शन डी में मिल रहा है, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू किस जगह के पास है? तो हुंडरू जलप्रपात जो है ये किस जगह के पास है वो बताना। ऑप्शन है रांची, हजारीबाग, जमशेदपुर और बोधगया। तो हुंडरू जलप्रपात के बारे में हमने देखा था कि स्वर्णरेखा नदी के ऊपर है और ये झारखंड में है। तो ये झारखंड में कहाँ पे है ये बताना था। तो झारखंड में ये रांची में है, ठीक है, झारखंड में रांची में है। ऑप्शन ए राइट होगा, रांची। नेक्स्ट है महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट कहाँ पे स्थित है? महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट जो है कहाँ पे है? ऑप्शन है जोग प्रपात, शिव समुद्रम प्रपात, गोकक प्रपात या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादन जो प्लांट है ये स्थित है जोग प्रपात पे, जो कि कर्नाटक में है, शरावती नदी के ऊपर। तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा प्रपात नर्मदा नदी के ऊपर नहीं है? ऑप्शंस दिए गए कपिल धारा, भालकुंड, दुग्धधार, भेड़ाघाट। तो नर्मदा नदी के ऊपर कौन कौन से प्रपात हैं? भालकुंड सॉरी कपिल धारा, दुग्धधार और भेड़ाघाट। कपिल धारा, दुग्धधार और भेड़ाघाट, ये तीनों जो है नर्मदा नदी के ऊपर है। तो कौन सा नहीं है? भालकुंड जो है नर्मदा नदी के ऊपर नहीं है, बल्कि भालकुंड जो है ये बीना नदी के ऊपर है और ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है, बीना नदी के ऊपर है ये। तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस भारतीय जलप्रपात में राजा, रानी, राकेट और रोडर नामक चार अलग अलग झरने हैं? ऑप्शन है अधीर पिल्ली, दूध सागर, जोग और फिर हिरनी। तो हमने पहले ही क्वेश्चन में देखा था कि जो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जोग जलप्रपात, ये चार छोटे छोटे प्रपातों से मिलकर के बना है, राजा, रानी, राकेट और रोडर। तो ऑप्शन सी हमारा राइट हो जाता है। नेक्स्ट है ककोलत जलप्रपात जो है बिहार के किस जिले में स्थित है? ककोलत जलप्रपात बिहार में है और ये किस जिले में है? ऑप्शन है नवादा, रोहतास, कटिहार और भागलपुर। तो ककोलत जलप्रपात जो है ये नवादा जिले में है, बिहार में। ऑप्शन ए राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहस्त्रधारा प्रपात स्थित है कहाँ पे? सहस्त्र धारा जलप्रपात जो है ये कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन है देहरादून, मसूरी, पंतनगर और श्रीनगर। सहस्त्रधारा जलप्रपात ये स्थित है देहरादून में, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात है? नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात है? ऑप्शन है जोग, येन्ना, धुआंधार, पाइकारा। तो नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में पाइकारा जलप्रपात है, ये तमिलनाडु में नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी के ऊपर है, ये सुमेलित है। धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी के ऊपर है, ये भी सुमेलित है। सहस्त्रधारा जलप्रपात बाल्दी नदी के ऊपर है, ये भी सही है। गरसोप्पा जलप्रपात कावेरी नदी के ऊपर है। तो हमने क्या देखा था कि गरसोप्पा जो जलप्रपात है कर्नाटक में शरावती नदी के ऊपर है, ना कि कावेरी, तो ये गलत हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन डी राइट हो जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? जोग जलप्रपात कर्नाटक में है, ये सही है। पापनासम जलप्रपात जो है ये हिमाचल प्रदेश में है। धुआंधार जलप्रपात मध्य प्रदेश में, हुंडरू झारखंड में है, तो हुंडरू तो झारखंड में, ये सही है। धुआंधार जलप्रपात जो है ये मध्य प्रदेश में, ये भी सही है। पापनासम जलप्रपात हिमाचल प्रदेश में नहीं है, ये गलत हो जाएगा, ये आंध्र प्रदेश में है, तो ऑप्शन बी यहाँ से राइट हो जाता है। नेक्स्ट है, जलप्रपात है और नदी है, उसको मैच करना है। कपिल धारा जलप्रपात, इसमें बताना है कौन सा युग्म सुमेलित है। ओके, कौन सा सुमेलित है वो हमें बताना है। कपिल धारा जलप्रपात जो है ये गोदावरी नदी के ऊपर है। जोग प्रपात शरावती नदी के ऊपर है। शिव समुद्रम जलप्रपात जो है कावेरी नदी के ऊपर है। तो देखिए यहाँ पे जो है कपिल धारा जलप्रपात ये जो है गोदावरी नदी के ऊपर नहीं है, गलत हो जाएगा, ये नर्मदा नदी के ऊपर है। बाकी जोग जलप्रपात तो शरावती नदी के ऊपर है, ये सही है। शिव समुद्रम प्रपात कावेरी पे, ये भी सही है। तो हमें जो युग्म सुमेलित है वो बताना, तो दूसरा और तीसरा सुमेलित है, पहला सुमेलित नहीं है, इसलिए ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, टू एंड थ्री ये राइट हो जाता है। सो गाइस, भारत के जलप्रपात से रिलेटेड ट्वेंटी वन क्वेश्चन ही थे, ज़्यादा क्वेश्चन था नहीं, तो हमने देख लिया है क्वेश्चंस को। सो video अच्छा लगा तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। एंड प्लेलिस्ट से जाकर के सारे वीडियोस को आप देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है। So thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट video में, बाय एंड टेक केयर।